हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं options trading strategy based on indicator. यहाँ पे जो हम indicator का इस्तेमाल करेंगे उसके बारे में शायद आपने नहीं सुना होगा और इंडिया में बहुत कम ब्रोकरेज फर्म के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में आपको ये indicator मिलेगा। तो indicator का नाम क्या है और इसको हम इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं वो मैं आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगा। साथ ही साथ आपको ये भी आइडिया दूंगा ये जो indicator है इसको आप फ्री में कहाँ पे एक्सेस कर सकते हैं, फ्री में कहाँ से यूज कर सकते हैं। तो चलिए कौन सा indicator है और इसके बेसिस पे हम OPTION TRADING STRATEGY कैसे फॉर्म कर सकते हैं उसको हम इस वीडियो में डिटेल से समझते हैं। तो यहाँ पे हम लोग चार्ट पे आ गए और देख सकते हैं ये चार्ट है आपका nifty 50 का और ये हमारा आवरली चार्ट। अब यहाँ पे टाइम फ्रेम को लेके लोगों के मन में डाउट होता है, तो यहाँ पे आपको टाइम फ्रेम कौन सा इस्तेमाल करना है, तो यहाँ पे आपको मिनिमम आवरली चार्ट इस्तेमाल करना है, इससे नीचे आपको नहीं जाना है, क्योंकि इससे नीचे अगर आप जाएंगे तो ये जो स्ट्रेटजी है उसका एक्यूरेसी लेवल उतना ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे हम जो स्ट्रेटजी बना रहे हैं वो कौन से indicator का इस्तेमाल कर रहे हैं, यहाँ पे मैं आपको क्लियर आइडिया दे देना चाहूँगा कि यहाँ पे जो हम indicator का इस्तेमाल कर रहे हैं उसका नाम है आपका सिंपल स्विंग। मैं यहाँ पे आपको लिख देता हूँ। अब ये indicator आपको फ्री में कहाँ पे मिलेगा, तो देख सकते हैं ये indicator आपको यहाँ पे रेड और ग्रीन कलर का देखने को मिलेगा और ये indicator आपका थोड़ा बहुत रिबन जैसा देखने को मिलेगा, तो इसलिए हम इसको रिबन बेस्ड indicator भी बोल सकते हैं, यानी रिबन indicator भी कुछ लोग इसको बोलते हैं, उस नाम से भी ये जाना जाता है, लेकिन इसका ओरिजिनल नाम है सिंपल स्विंग। आपको इसी नाम से खोजना होगा। इसको आप खोजेंगे कहाँ पे, आपको ट्रेडिंग व्यू के प्लेटफॉर्म में जाना जो कि ईजिली फ्री में एक्सेस किया जा सकता है। यहाँ पे आपको इंडिकेटर्स पे जाना और यहाँ पे आपको सर्च में सिंपल स्विंग टाइप करना और यहाँ पे आपको indicator दिख जाएगा, उस indicator को आपको यहाँ पे ऐड करना और जैसे उस indicator को ऐड करेंगे यहाँ पे आपको रेड रिबन और ग्रीन रिबन जैसा दिखेगा और यही हमारा सिंपल स्विंग indicator जो कि जनरली किसी भी ब्रोकरेज फॉर्म के Demat account में ये आपको नहीं मिलेगा। तो इसका इस्तेमाल कैसे करेंगे चलिए उसके ऊपर बात करते हैं, ये कहाँ से आएगा, कैसे ऐड कर सकते हैं, वो चीज़ यहाँ पे समझ में आ गया होगा। तो सबसे पहले इसके बेसिस पे हम बाय पोजीशंस कब इनिशिएट करेंगे इसके ऊपर बात कर लेते हैं। और ये काफ़ी सिंपल है, कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है, काफ़ी आसानी से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके बेसिस पे जैसा कि मैंने आपको बताया स्विंग ट्रेडिंग कर सकते हैं, बीटीएसटी ट्रेडिंग कर सकते हैं, शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग कर सकते हैं, डिलीवरी ट्रेडिंग कर सकते हैं, सब कुछ ट्रेडिंग कर सकते हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑप्शंस में भी ट्रेडिंग कर सकते हैं। इंट्राडे में थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है क्योंकि यहाँ पे हम जनरली लार्जर टाइम फ्रेम लेते हैं और वन आवर के टाइम फ्रेम के बेसिस पे इंट्राडे में ट्रेड करना एडवाइजेबल नहीं है। तो इंट्राडे छोड़ के बाकी सब कुछ के लिए इसका इस्तेमाल किया जा सकता है।
तो यहाँ पे सबसे पहले हम देखते हैं कि बाय हमें कब करना है। तो देखिए यहाँ पे आपको रेड कलर का रिबन दिख रहा है। अब हम सबसे पहले बाय पे फोकस करें तो जब प्राइस आपका रेड रिबन के ऊपर क्लोजिंग देगा ग्रीन कैंडल में, अगर रेड कैंडल में रेड रिबन के ऊपर क्लोजिंग दे रहा है तो हम उसके ऊपर नहीं जाएंगे। ग्रीन कैंडल अगर क्लोजिंग आपका रेड रिबन के ऊपर दे रहा है, उसके बाद जैसे ही नेक्स्ट कैंडल ओपन होगा वो हमारा क्या बन जाएगा, वो हमारा एंट्री पॉइंट बन जाएगा। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रेड रिबन के करीब ही क्लोजिंग दिया, अगला कैंडल ये वाला कैंडल रेड रिबन के ऊपर क्लोजिंग दिया है। तो उसके बाद जैसे ही अगला कैंडल ओपन होगा ये क्या बन जाएगा, ये हमारा यहाँ पे बन जाएगा एंट्री पॉइंट, यानी यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। और ये जो लेवल है लगभग आपका 16,000 के करीब यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस लेंगे। क्लियर हो गया। यहाँ पे स्टॉप लॉस क्या होगा, अब यहाँ पे देखिए जो भी पैटर्न है उससे पहले का जो भी लोएस्ट पॉइंट बनता है वो हमारा स्टॉप लॉस के रूप में काम करेगा। अब इससे पहले पैटर्न यहाँ पे तो ये जो है लोएस्ट पॉइंट ये आपका एसएल के रूप में काम करेगा। और आप इससे भी लंबा एसएल रखना चाहते हैं तो आप इस पॉइंट को भी एसएल के रूप में ट्वीट कर सकते हैं। तो प्रीवियस जो भी आपका सपोर्ट लेवल है या फिर जहां से पैटर्न की शुरुआत हुआ है उसको आप एज अ स्टॉप लॉस के रूप में रख सकते हैं। स्टॉप लॉस यहाँ पे फ्लेक्सिबल हो सकता है, अपने हिसाब से थोड़ा बहुत आप चेंजेस कर सकते हैं। तो एंट्री पॉइंट और एसएल मेरा यहाँ पे क्लियर हो गया। अब यहाँ पे हमें एग्जिट कब करना है, यानी प्रॉफिट बुक कब करेंगे, कब हम इस बाय पोजीशन से बाहर निकलेंगे। तो हमने जो बाय किया था लगभग इस लेवल पे किया था आपका 16,000 के करीब। अब देखिए यहाँ पे ग्रीन रिबन का फॉर्मेशन है, प्राइस आपका ऊपर ही जा रहा है। जब प्राइस आपका इस ग्रीन रिबन के नीचे क्लोजिंग दे दे, यानी इस रिबन के नीचे हमें क्या चाहिए, क्लोज चाहिए। जहां पे इस रिबन के नीचे क्लोजिंग देगा वहां पे हम क्या करेंगे, बाय पोजीशंस को एग्जिट करेंगे। यहाँ पे अभी तक क्लोजिंग नहीं दिया है इसलिए यहाँ पे हम कंटिन्यू है। और देख सकते हैं हमने किस दिन पोजीशंस लिया था, लगभग आपका फिफ्टींथ ऑफ जुलाई को मार्केट क्लोजिंग के टाइम यहाँ पे हमने पोजीशंस लिया था। उसके बाद 1 2 3 लगभग 3 और आज फोर्थ ट्रेडिंग सेशन है। फोर्थ ट्रेडिंग सेशन में यहाँ से मुझे कितना प्रॉफिट मिला, लगभग मुझे 500 पॉइंट का प्रॉफिट ऑलरेडी मिल गया। आप चाहो तो ये प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हैं क्योंकि ये अच्छा खासा प्रॉफिट माना जाता है। लेकिन अगर आप इसकी मानो तो यहाँ पे अभी भी आपको नहीं निकलना, जब तक प्राइस आपका इस ग्रीन रिबन के नीचे क्लोजिंग ना दे दे तब तक आपको एग्जिट नहीं करना है। और यहाँ पे आपको दो काम एक साथ करना है। जैसे ये ग्रीन रिबन के नीचे क्लोजिंग देगा आपको बाई को एग्जिट करना ही करना है। उसके अलावा आप यहाँ पे सेल साइड की तरफ भी एंट्री ले सकते हैं। तो यहाँ पे आपको एक और चीज क्लियर हो गया कि सेल साइड की तरफ एंट्री कब लेना है। जैसे ही प्राइस ग्रीन रिबन के नीचे आए तो आपको यहाँ पे सेल साइड की तरफ एंट्री लेना है, और प्राइस रेड रिबन से ऊपर जाए तो आपको क्या करना है, बाय साइड की तरफ एंट्री लेना है। यहाँ पे मैं आपको और एग्जांपल थ्रू बताऊंगा ताकि आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। देखिए बाय साइड की तरफ एंट्री हमने कब लिया था, प्राइस जब रेड रिबन से ऊपर गया था तो यहाँ पे हमने बाय साइड की तरफ एंट्री लिया था। अब हम क्या करेंगे, हम सेल साइड की तरफ एंट्री कब लेंगे।
जब प्राइस आपका ग्रीन रिबन से नीचे आ जाए। अब यहाँ पे देखिए ग्रीन रिबन से नीचे प्राइस आपका क्लोजिंग दिया है, तो यानी यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे। ठीक है, जिनको फ्रेश एंट्री लेना वो यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे एक और काम करना है, सेल साइड की तरफ एंट्री लेने के साथ साथ आपको जो बाय पोजीशंस आपने पहले बना रखा है उस बाय पोजीशंस को एग्जिट भी करना है। यानी यहाँ पे आपको हर एक समय दो काम एक साथ करना, बाय पोजीशंस को एग्जिट करना और सेल साइड की तरफ एंट्री लेना जब भी प्राइस आपका ग्रीन रिबन के नीचे क्लोजिंग देता है। अब यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे तो हमारा एसएल क्या होगा, मैंने आपको बताया था कि जहां से इसकी शुरुआत हुई है, यानी ये जो लेवल है ये आपका एसएल के रूप में काम करता हुआ दिखेगा। और देखिए ये आपका प्राइस ऊपर गया लेकिन ये आपका एसएल को हिट नहीं किया यहाँ पे, फिर प्राइस आपका नीचे गिरा और यहाँ पे भी आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा। तो यहाँ पे हमने सेल साइड की तरफ एंट्री लिया, प्रीवियस जहाँ पे बाई किया था उसको यहाँ पे हमने एग्जिट किया। ठीक है, अब जो हमने सेल साइड की तरफ एंट्री लिया उस सेल साइड की तरफ एंट्री को हम कब एग्जिट करेंगे, तो जब यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री ले रहे हैं तो यहाँ पे भी हमारा दो काम होगा। हमने यहाँ पे बाई साइड की तरफ एंट्री लिया था तो बाई साइड की तरफ एंट्री तो लेंगे ही लेंगे, साथ ही साथ जो हमने पहले सेल किया था वो सेल भी यहाँ पे क्या होगा, एग्जिट होगा। यानी हमेशा दो काम एक साथ होगा, buy entry sell exit, sell entry buy exit. ये आपको पेयर हमेशा याद रखना है और ये स्ट्रेटजी आपको हमेशा एक अपॉर्चुनिटी देगा ट्रेड लेने का। आपके ऊपर है, आप चाहो तो ट्रेड ले सकते हो, नहीं तो ट्रेड छोड़ सकते हो। और ये काफ़ी सटीक रहता है क्योंकि ये आपको बहुत सारे फैक्टर को इंक्लूड करके आपको कॉल्स देता है और इसलिए जनरली ट्रेडर्स इसको अपने ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में अवेलेबल करवा के नहीं देते हैं। इसको आप ट्रेडिंग व्यू के प्लेटफॉर्म पे फ्री में एक्सेस कर सकते हैं और इसके बारे में आपको यूट्यूब पे बहुत कम वीडियो भी देखने को मिलेगा। इसलिए जो जो चीज़ यूट्यूब पे ईजिली अवेलेबल नहीं है वो सारा इन्फॉर्मेशन हम आप तक पहुँचाते हैं ताकि आपको भी जो बड़े बड़े ट्रेडर्स हैं उसके जितना इन्फॉर्मेशन मिल सके। बस एक ही रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिए ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो यहाँ पे हमने एंट्री देख लिया। अब हम इसके बेसिस पे क्या करेंगे, ऑप्शंस में ट्रेड काफ़ी आसानी से ले सकते हैं क्योंकि आपको मोमेंटम को पकड़ के देता है कि कब बाई साइड की तरफ मोमेंटम आया और कब सेल साइड की तरफ मोमेंटम आया, वो हमें आइडेंटिफाई करने में हेल्प करता है। तो अब इसके बेसिस पे ऑप्शंस में हम ट्रेड कैसे लेंगे, जैसे देखिए प्राइस आपका यहाँ पे इसके नीचे क्लोजिंग दिया था और ये लेवल है लगभग आपका 16,150 के करीब। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ऑप्शंस में ट्रेड लेना है तो 16,200 के पुट ऑप्शंस को क्या करेंगे, बाई करना प्रेफर करेंगे अगर आप ऑप्शंस बाइंग करते हैं तो। नहीं तो ऑप्शन सेलिंग करते हैं तो कॉल ऑप्शंस भी अपने हिसाब से आप सेल कर सकते हो।
उसके बाद हम एसएल जो रखेंगे इसी के हिसाब से हम एसएल रखेंगे, यानी एसएल जो हमारा होगा वो स्पॉट लेवल के बेसिस पे होगा, जो ऑप्शंस का स्ट्राइक प्राइस है उसके बेसिस पे हमारा एसएल नहीं होगा। उसके बाद क्या करेंगे, जैसे ही यहाँ पे हमें क्या करना है, बाई साइड की तरफ एंट्री लेना है, तो सबसे पहला काम हमारा क्या होगा, जो हमने 16,200 के पुट ऑप्शंस को बाई किया है, इस पोजीशंस को हमें एग्जिट करना है, यानी यहाँ पे हमें क्या करना है, अल्टीमेटली प्रॉफिट मिलेगा तो प्रॉफिट बुक करना, नहीं तो एसएल हिट हो गया तो वो पहले ही एसएल हिट हो जाएगा। ठीक है, प्रॉफिट बुक करना। और उसके साथ ही ये प्राइस आपका कहाँ, 16,000 करीब एक साइकोलॉजिकल लेवल है, यहाँ पे चाहो तो आप 16,000 के कॉल ऑप्शन जो कि आपका एट द मनी है, यानी ये आपका एटीएम है, इस कॉल ऑप्शंस को यहाँ पे आप बाई कर सकते हैं, नहीं तो आप चाहो तो इन द मनी 15,950 या 15,900 के कॉल ऑप्शंस को भी बाइंग करना प्रेफर कर सकते हो। तो यहाँ पे दो काम हो रहा, पुट ऑप्शंस को हम यहाँ पे एग्जिट कर रहे हैं और कॉल साइड की तरफ एंट्री ले रहे हैं। उसके बाद प्राइस आपका ऑल द वेबसाइट की तरफ गया है और यहाँ पे आप चाहो तो 16,000 कॉल 100 से निकल सकते हो, यानी तो जब भी प्राइस आपका इसके नीचे क्लोजिंग दे, जैसे हमें यहाँ पे देखने को मिला, अगर सेम सिचुएशन हमें आगे कभी भी देखने को मिलता है तो वहाँ पे हम क्या करेंगे, कॉल ऑप्शन जो भी हमने बाई किया वहाँ से हम क्या करेंगे, एग्जिट करेंगे और at the same time put options उस पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस का या फिर स्लाइटली इन द मनी हम उसमें एंट्री लेंगे। तो ऑप्शंस की अगर आप बात करें तो यहाँ पे दो एंट्री होगा। सबसे पहले प्राइस ग्रीन रिबन के नीचे जाएगा, कॉल एग्जिट पुट एंट्री। अगर रेड रिबन के ऊपर गया तो यहाँ पे आपका कॉल एंट्री पुट एग्जिट होगा। तो हम यहाँ पे जो भी आपको बता रहे हैं वो ऑप्शंस बाइंग के एंगल से देख रहे हैं। अगर आप ऑप्शंस राइटिंग करते हैं तो आप थोड़ा बहुत यहाँ पे अपना दिमाग लगा के इसके बेसिस पे ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं, काफ़ी आसानी से इसका अपोजिट आप ट्रेड ले सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं यहाँ पे ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब हम यहाँ पे और एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाने की कोशिश करते हैं सेम कॉन्सेप्ट को। अब हम यहाँ पे आ गए हैं किस पे, बैंक nifty के आवरली चार्ट पे। अब यहाँ पे भी हमें सेम सिचुएशन देखने को मिल रहा है। अब देखिए प्राइस यहाँ पे आपका किसके नीचे क्लोजिंग दिया है, ग्रीन रिबन के नीचे क्लोजिंग दिया है। मतलब यहाँ पे हम ऑप्शंस के एंगल से देख रहे हैं, तो यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें सबसे पहले पुट ऑप्शंस बाई करना है, लेकिन इससे पहले भी हमें क्या करना है, कॉल साइड की तरफ जो भी पोजीशंस हमारा पहले था उसको एग्जिट करना है, यानी ग्रीन रिबन के नीचे closing, call exit, put buy. उसके बाद प्राइस यहाँ पे आपका रेड रिबन के ऊपर क्लोजिंग दिया है। डैट मीन्स तो क्या हुआ, इस पर्टिकुलर लेवल पे क्या होगा, सबसे पहले यहाँ पे हमने क्या बाई किया था, पुट बाई किया था, तो पुट हम एग्जिट करेंगे और उसके बाद दूसरा पोजीशंस क्या होगा, कॉल साइड की तरफ यहाँ पे हमारा एंट्री होगा। तो हमेशा इसी पेयर में काम करेगा और इसी पेयर में आपको काम करना होगा, तभी जाके आपको मैक्सिमम प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा। यहाँ पे भी आपने देखा रेड रिबन के ऊपर put exit call entry, green ribbon के नीचे Call exit, put entry, concept clear है। यहाँ पे और भी देख सकते हैं आप, पीछे भी जाके पूरा का पूरा चेक कर सकते हो। यहाँ पे आपको सिचुएशन क्लियर कर देखने को मिलेगा। कहीं कहीं पे आपको यहाँ पे एसएल भी हिट होता हुआ दिखेगा, लेकिन यहाँ पे आपको प्रॉफिट अच्छा खासा मिलता हुआ दिखेगा। इसकी अगर हम एक्यूरेसी लेवल की बात करें तो लगभग इसका एक्यूरेसी लेवल आपका 60% टू 70% करीब एक्यूरेसी लेवल देखने को मिलेगा। और यहाँ पे आपको एक और चीज़ गौर करना है, जब आपका लॉस होगा या फिर जब आपका एसएल हिट होगा तो वहाँ पे क्या होता है, जो लॉस होता है वो काफ़ी स्मॉल लॉस होता है, छोटा छोटा नुकसान होता है, यानी आपका छोटा छोटा यानी 10 से 15 पॉइंट का एसएल हिट होगा, उससे ज़्यादा का एसएल ये हिट नहीं करवाता। लेकिन जब आपको यहाँ पे प्रॉफिट मिलता है, अभी वाला लाइव कॉल में देख लिया कि प्रॉफिट यहाँ पे हमें 500 पॉइंट का मिला था, यहाँ पे मिनिमम प्रॉफिट आपको 50 पॉइंट के करीब मिलता हुआ दिखेगा, यानी यहाँ पे जो प्रॉफिट मिलता है वो आपको बिग प्रॉफिट मिलता है और जो लॉस होता है वो काफ़ी स्मॉल लॉस होता है। तो यहाँ पे अगर आपका रेशियो 50-50 भी है रिस्क रिवॉर्ड रेशियो, फिर भी आपको यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा, क्योंकि अगर आप 5 ट्रेड लेते हैं तो लगभग यहाँ पे आपको 250 पॉइंट का प्रॉफिट मिल जाएगा, और अगर 5 ट्रेड आपका नुकसान भी होता है तो मैक्सिमम यहाँ पे आपका 100 पॉइंट का नुकसान होगा। तो अगर आपका यहाँ पे रेशियो वन इस टू वन भी रहता है, फिर भी आप ओवरऑल 10 ट्रेड लेते हैं तो वहाँ पे आप लगभग 100 से 150 पॉइंट का प्रॉफिट nifty में आसानी से मिल सकता है। बैंक nifty की बात करें तो इसका डबल कर सकते हैं, लगभग 500 से 1000 पॉइंट का प्रॉफिट आपको आसानी से मिल सकता है अगर हम ओवरऑल मंथली बेसिस पे काउंट करें तो। तो ये काफ़ी सिंपल सा STRATEGY है, इसको यूज करना कोई डिफिकल्ट नहीं है। और यहाँ पे आप बैक टू बैक ट्रेड ले सकते हैं, एक ट्रेड हटने के साथ दूसरा ट्रेड ले सकते हैं। तो जो लोग मार्केट में हमेशा बने रहना चाहते हैं, हमेशा एक्टिव रहना चाहते हैं और कोई भी अपॉर्चुनिटी मिस नहीं करना चाहते हैं, उनके लिए ये इंडिकेटर एक ज़बरदस्त इंडिकेटर है और उनको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाला है। और इसके बेसिस पे आप चाहो तो स्टॉक्स में भी ट्रेड कर सकते हो, सिर्फ nifty और बैंक nifty में ही नहीं, स्टॉक्स में भी ट्रेडिंग किया जा सकता है। और स्टॉक्स में भी यहाँ पे हम डेली चार्ट पे आ रहे हैं, तो यहाँ पे आप चाहो तो इसके बेसिस पे डेली चार्ट पे भी आ सकते हो, आवरली चार्ट पे भी आ सकते हो, 2 आवर 4 आवर का चार्ट कोई भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन 1 आवर से नीचे नहीं जाना, ये आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पे देखिए प्राइस यहाँ पे आपका क्या हुआ, ग्रीन रिबन के नीचे गया है। अब ग्रीन रिबन नीचे का जाने का मतलब क्या है कि यहाँ पे हमें पुट साइड की तरफ एंट्री लेना ही लेना, लेकिन इससे पहले हमें क्या करना, जो कॉल ऑप्शंस हमने बाई किया वहां से हमें एग्जिट करना, यानी कॉल साइड की तरफ एग्जिट लेना, पुट साइड की तरफ एंट्री लेना। और यहाँ पे आप एट द मनी या फिर स्लाइटली इन द मनी कर सकते हैं। स्ट्राइक प्राइस सिलेक्शन कोई बड़ी बात नहीं, स्ट्राइक प्राइस आप सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे यहाँ पे अगर हम बात करें तो लगभग आपका स्ट्राइक प्राइस होगा 750 या 760 जो भी हो उसके पुट ऑप्शंस को यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, बाई कर सकते हो। फिर जो भी आप स्ट्राइक प्राइस का कॉल ऑप्शंस बाई किया उसको आप यहाँ पे एग्जिट कर सकते हो। सिंपल तरीके से देखिए, रेड रिबन के ऊपर प्राइस गया तो यहाँ पे स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन क्या होगा, यहाँ पे आप सिंपल सा 700 के स्ट्राइक प्राइस का कॉल ऑप्शंस बाई कर सकते हो। और कॉल ऑप्शंस बाई करने से पहले आपको क्या करना पड़ेगा, पुट ऑप्शंस जो आपने बाई किया उस पुट ऑप्शंस को आपको एग्जिट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो यहाँ पे हमने 760 या 750 का जो भी पुट ऑप्शंस हमने बाई किया वो यहाँ पे हमारा एग्जिट होगा और यहाँ पे हम एंट्री लेंगे 700 के कॉल ऑप्शंस को बाई करके। बाकी यहाँ पे भी वही काम होगा, एक एग्जिट होगा दूसरा एंट्री होगा। और यहाँ पे भी देख सकते हैं जो हमने बाई साइड की तरफ एंट्री कॉल लिया वो यहाँ पे कंटिन्यू है और आपका स्टॉप लॉस कभी-कभी हिट होगा तो छोटा-छोटा होगा, जैसे इस सिचुएशन में आपको थोड़ा बहुत एसएल हिट हो सकता है, लेकिन जो प्रॉफिट मिलता देख सकते हैं बिग बिग प्रॉफिट यहाँ पे हमें मिलता हुआ दिखता है। तो जो मैं बता रहा हूँ उसको आप खुद से चेक कीजिए, सिर्फ मेरी बातों पे भरोसा मत कीजिए, किसी पे भी ट्रस्ट नहीं करना, सिर्फ आपको कैंडलस्टिक देखना और इसी पे भरोसा करना है और यही आपको सारे क्वेश्चंस का आंसर दे देगा। इसके अलावा अगर आपके मन में कुछ भी डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहाँ पे आपको प्रॉपर आंसर किया जाएगा। सो उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा और इस इंडिकेटर का इस्तेमाल कैसे करना वो भी आपको आइडिया मिल गया होगा। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।